Everyone, welcome again in learn with dritiman. बच्चों आज हम करने जा रहे हैं Class-9 का चैप्टर नंबर 13 पार्ट सेकंड। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमेशा की तरह बिना देरी के। तो क्वेश्चन नंबर 27 तक हो गया था, क्वेश्चन नंबर 28 है आपके सामने। दक्षिण भारत की नदियों को मुख्यतः कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है? दक्षिण भारत की नदियों को मुख्यतः कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है? तो कौन-कौन सी नदियां हैं? दो भागों में, एक बंगाल की खाड़ी और दूसरी अरब सागर में गिरने वाली खाड़ी, सागर में गिरने वाली नदियां। तो दो भागों में वर्गीकृत किया गया है किस तरीके से? अपवाह क्रम के आधार पर, जो नदियां बंगाल की खाड़ी की तरफ गिरती हैं, है ना, और कुछ नदियां जो अरब सागर में गिरती हैं। इस प्रकार दक्षिण भारत की जो नदियां हैं उनको मुख्यतः दो भागों में वर्गीकृत किया गया है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली मुख्य नदियां कौन-कौन सी हैं? बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली मुख्य नदियां हैं, कौन-कौन सी हैं? दामोदर, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, भीमा, महानदी, तुंगभद्रा और पेन्नार। दामोदर, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, भीमा, महानदी, तुंगभद्रा और पेन्नार, ये सारी कैसी हैं? ये आपकी बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस नदी को दक्षिण की गंगा कहा जाता है? ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है और ये कभी भी रिपीट हो जाता है, तो इस क्वेश्चन का विशेष ध्यान रखिएगा। किस नदी को दक्षिण की गंगा कहा जाता है? तो वो है आपकी कावेरी नदी। कावेरी नदी को दक्षिण की गंगा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कावेरी नदी का उद्गम कहाँ से है? कावेरी नदी जो है उसका उद्गम कहाँ से है? तो कर्नाटक के दुर्ग जिले से इसका उद्गम माना जाता है। कावेरी नदी का उद्गम कर्नाटक के दुर्ग जिले से माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दक्षिण का उद्यान किसे कहा जाता है? ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है। दक्षिण का उद्यान किसे कहा जाता है? तो ये है आपका तंजावुर जिला। तंजावुर जिला जो है वो दक्षिण का उद्यान कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तंजावुर जिला किस नदी के डेल्टा में बसा हुआ है? ये तंजावुर का जो जिला है, जो दक्षिण का उद्यान कहा जाता है, ये किस नदी के डेल्टा में बसा हुआ है? ये आपकी कावेरी नदी के डेल्टा में बसा हुआ है, है ना। ये भी एक क्वेश्चन आता है। तो तंजावुर जिला जो कावेरी नदी के डेल्टा में बसा हुआ है, जिसे दक्षिण का उद्यान कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस नदी के जल पर कर्नाटक व तमिल रा-, तमिलनाडु राज्यों में विवाद का कारण है? किस नदी के जल पर कर्नाटक व तमिलनाडु राज्यों में विवाद का कारण है? तो वो भी आपकी कावेरी नदी है। कावेरी नदी के जल के ऊपर जो आपका कर्नाटक और तमिलनाडु है, उन दोनों राज्यों के बीच में विवाद बना हुआ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस नदी पर हीराकुंड बांध निर्मित बना हुआ है? ये क्वेश्चन तो निश्चित रूप से आपको आना ही चाहिए क्योंकि ये काफी इंपॉर्टेंस है, है ना। किस नदी पर हीराकुंड बांध बना हुआ है? महानदी पे बना हुआ है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, महानदी का उद्भव किस ज़िले से माना जाता है? महानदी का जो उद्भव है वो किस ज़िले से है? छत्तीसगढ़ के रायगढ़, रायपुर ज़िले से। किससे? छत्तीसगढ़ के रायपुर ज़िले से महानदी का उद्भव माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कृष्णा नदी का उद्भव कहाँ से माना गया है? कृष्णा नदी जो है उसका उद्भव कहाँ से माना गया है? तो कृष्णा नदी महाबलेश्वर के पास पश्चिमी घाट से इसका उद्भव हुआ है। यानी कहाँ से निकली है आपकी कृष्णा नदी? महाबलेश्वर के पास पश्चिमी घाट से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रायद्वीपीय पठार की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? प्रायद्वीपीय पठार की जो सबसे बड़ी नदी है वो कौन सी है? तो वो आपकी गोदावरी नदी है। गोदावरी नदी प्रायद्वीपीय पठार की सबसे बड़ी नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गोदावरी नदी का उद्भव कहाँ से है? गोदावरी जो नदी है उसका उद्भव कहाँ से है? तो वो है आपके महाराष्ट्र राज्य में नासिक के पास त्र्यंबकम पठार से। ठीक है, महाराष्ट्र राज्य में नासिक के पास त्र्यंबकम पठार से है। ठीक है, गोदावरी नदी कहाँ से है? महाराष्ट्र राज्य में नासिक के पास जो है त्र्यंबकम पठार है, वहाँ से गोदावरी नदी निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गोदावरी नदी से निर्मित डेल्टा किस प्रकार की आकृति बनाता है? गोदावरी नदी से निर्मित जो डेल्टा है वो किस प्रकार की आकृति बनाता है? तो वो त्रिकोणाकार आपकी आकृति बनाता है। त्रिकोणाकार आकृति या त्रिभुजाकार आकृति बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अरब सागर में गिरने वाली मुख्य नदियाँ कौन सी हैं? अरब सागर में गिरने वाली मुख्य नदियाँ कौन सी हैं? इससे पहले हमने कहाँ पढ़ी थी? बंगाल की खाड़ी की नदियाँ पढ़ी थी। अब ये अरब सागर में गिरने वाली मुख्य नदी कौन कौन सी है? नर्मदा, ताप्ती, माही और साबरमती। नर्मदा, ताप्ती, माही और साबरमती जैसी बहुत सारी नदियाँ हैं जो अरब सागर में गिरती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नर्मदा नदी किस स्थान से निकलती है? नर्मदा नदी है उसका उद्भव किस स्थान से है? तो उसका उद्भव अमरकंटक से है। अमरकंटक से नर्मदा नदी निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ताप्ती नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? ताप्ती नदी कहाँ से निकलती है? तो ताप्ती नदी जो है मध्य प्रदेश के बैतूल ज़िले से निकलती है। मध्य प्रदेश के बैतूल ज़िले से ताप्ती नदी निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भेड़ाघाट की संगमरमर की चट्टानें में कपिल धारा प्रपात किस नदी से संबंधित है? भेड़ाघाट की संगमरमर की चट्टानें में कपिल धारा प्रपात किस नदी से संबंधित है? तो किससे संबंधित है? नर्मदा नदी से। ये नर्मदा नदी के से संबंधित है। कपिल प्रपात जो है वो इस पे बना हुआ है और भेड़ाघाट की संगमरमर की चट्टानें भी यहीं पर हैं। तो ये सारी किससे संबंधित है? नर्मदा नदी से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डल, नैनीताल, नौकुचिया ताल, भीमताल आदि झीलें कहाँ स्थित हैं? ये आपने जरूर सुना होगा, डल झील है ना, नैनीताल, नौकुचिया ताल, भीमताल, ये सभी झीलें कहाँ पर हैं? ये आपके हिमालय क्षेत्र में है, है ना। ये कहाँ पर हैं आपके? हिमालय क्षेत्र की ये सारी झीलें हैं, ये मीठे पानी की झीलें हैं, है ना।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कश्मीर में किस प्रसिद्ध झील का निर्माण भूपृष्ठ धंसने से हुआ है? यानी आपकी जो धरती है उसके धंसने से कश्मीर में एक झील का निर्माण हुआ है जो काफी फेमस है और बहुत बड़ा पर्यटन स्थल भी है, तो वह है आपकी वुलर झील। वुलर झील जो है कश्मीर में बनी हुई है और उसका निर्माण कैसे हुआ? भूपृष्ठ धंसने की वजह से हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, महाराष्ट्र में किस झील का निर्माण शांत हो चुके ज्वालामुखी के मुख में जल भरने के कारण हुआ है? महाराष्ट्र में एक झील है जिसका निर्माण जो है ज्वालामुखी जो था वो कभी सक्रिय रहा होगा, लेकिन जब उस, वो शांत हो गया तो उसमें जो मुख था उसमें जल भर गया, तो उसकी वजह से एक झील का निर्माण हुआ। वो झील किस नाम से है? वो है लोनार झील। महाराष्ट्र की जो लोनार झील है वो एक ज्वालामुखी के शांत हो चुके ज्वालामुखी का जो मुख होता है उसमें जल भरने के कारण बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नदियों के मुहाने पर समुद्री लहरों द्वारा एकत्र बालू मिट्टी के टीलों द्वारा जल को अलग अलग करने के कारण बनने वाली अनूप झीलों के उदाहरण हैं। नदियों के मुहाने जो होते हैं वहाँ पे जो समुद्री लहरें होती हैं उनके द्वारा बालू मिट्टी एकत्रित कर दी जाती है और जल है वहाँ का कुछ हिस्सा जल का हिस्सा अलग हो जाता है, जैसे अनूप झीलें जो हैं उनका निर्माण होता है। तो इस टाइप की अनूप जो झीलें हैं उनका कोई एग्जाम्पल है तो वो कौन सा है? चिल्का झील उड़ीसा की, नेल्लोर झील पुलीकट की और कोलेरू झील आंध्र प्रदेश की। ये सभी कैसी झीलें हैं? ये ऐसी अनूप झीलें हैं जो नदियों के मुहाने पर जो समुद्री लहरें हैं उनके द्वारा बालू मिट्टी इकट्ठी हो गई, टीले बन गए और उनकी वजह से जल अलग हो गया, उस मुख्य जो स्रोत है जल स्रोत उससे अलग हो गया और एक नया क्या बन गया, एक आपकी झील बन गई, है ना। तो इन झीलों की वजह से चिल्का झील, नेल्लोर झील और कोलेरू झील इस प्रकार के उदाहरण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में निचली भूमि में जल भराव से निर्मित झीलें जैसे सांभर, डीडवाना, लूणकरणसर, पचपदरा आदि झीलों को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? आप जानते हैं ये कैसी झीलें हैं? ये सामान्य तौर पे ये सारी की सारी कैसी हैं? मुख्य तौर पे ये नमकीन हैं, ये खारे पानी की झीलें हैं, है ना। और इनका निर्माण जो है वो कैसे हुआ? राजस्थान में जो निचली भूमि है उसमें जल भरने की वजह से हुआ। और ये जो सभी झीलें हैं ये आपने टेथिस सागर के बारे में पढ़ा होगा, है ना। तो टेथिस सागर का अवशेष भी माना जाता है इनको, है ना। तो ये इनको स्थानीय भाषा में इन झीलों को क्या कहा जाता है, ये क्वेश्चन यहाँ पर है। तो स्थानीय भाषा में इसको क्या कहा जाएगा? ढांड या अथवा सर, जिसको हम और सामान्य भाषा में अपने गाँव में तलाई भी कहते हैं, कहते हैं ना, तलाई, ढांड अथवा सर, ये सभी इसके राजस्थान में बोले जाने वाले नाम हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में अलकनंदा नदी के मार्ग में पहाड़ी ढाल से सैलों के खिसकने से निर्मित झील का क्या नाम है? एक झील निर्मित हुई अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में, अलकनंदा जो नदी है उसके मार्ग में एक पहाड़ी ढाल खिसक गई, है ना, सैल पहाड़ी ढाल खिसक कर टूट कर खिसक गई, जिससे एक नई झील उसमें पानी में रुकावट आई, तो उसकी वजह से एक नई झील का निर्माण हो गया, ठीक है। तो उस झील को क्या नाम दिया गया है? तो वो है आपकी गौहना झील। गौहना झील जो है अलकनंदा नदी के मार्ग में बनती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मैदानी प्रदेशों में ढाल के मंद होने से नदी विसर्पाकार मार्गों में धीमे धीमे बहकर किस प्रकार की झीलों का निर्माण करती है? ये क्वेश्चन दूसरे तरीके से आया था, लेकिन ये क्वेश्चन भी कई बार रिपीट हुआ है। इस क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। मैदानी प्रदेशों में ढाल के मंद होने से नदी विसर्पाकार मार्गों में धीमे धीमे बहकर किस प्रकार की झीलों का निर्माण करती है? तो कौन सी है? छाड़न या गोखरा गोखराकार। आपका जो क्वेश्चन आया था वो ये पूछा गया था कि गोखराकार झीलों का निर्माण कहाँ होता है या किस जगह होता है, तो वो आपको समझ में आना चाहिए। मैदानी जो भाग होते हैं उसमें क्या है, जब ढाल कम हो जाती है और ढाल कम होने की स्थिति में क्या है, नदियां कहाँ से आती हैं? नदियां सामान्य तौर पर पहाड़ी क्षेत्रों से आती हैं। जब पहाड़ी क्षेत्रों से मैदानी क्षेत्र में जब वो बहती हैं तो ढाल कम हो जाएगा, तो वो धीमा बहने लगेंगी, और जब वो धीमा बहती हैं तो सामान्य तौर पे क्या होता है कि वो थोड़ा सा पानी इधर चला गया थोड़ा सा, और वो साइड में एक कई बार वो झील का निर्माण कर देती है, जिसको छाड़न या गोखराकार आकृति वो बनाती हैं। जैसे गऊ का जो खुर है यानी पैर है, गोखुरा मतलब क्या होता है, गऊ का खुर यानी गाय का पैर का जो निशान होता है, उस तरह की लगभग आकृति ये बनाती हैं, इसलिए इसको छाड़न या गोरखा गोखुराकार झील कहा जाता है। तो बच्चों एक पार्ट तो आपका और बनेगा जिसमें राजस्थान की झीलें और नदियां हैं। इसी के साथ आपका ये चैप्टर हो जाएगा समाप्त। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ नेक्स्ट वीडियो में कल ही। तब तक के लिए बच्चों थैंक यू।